Hello student, welcome back to my YouTube channel Arihant lecture. Guys, आज की इस वीडियो में हम चार ऐसे क्वेश्चन बताऊंगा जिसका बोर्ड में आना 500% तय है, ठीक है, यानी कि उससे बाद एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। ये क्वेश्चन है ऐसा क्वेश्चन कि बोर्ड एग्जाम में इसके बिना पेपर छपता ही नहीं है, ठीक है। तो 110% ये देख सकते हो हमारे पास कई सारे पेपर है, ये मैं प्रूफ के लिए ले रखा हूं ताकि आपको दिखा सकूं कि ये क्वेश्चन हर बार बोर्ड एग्जाम में आते हैं, ठीक है। इस तरह का तीन क्वेश्चन मैं पहले भी बता चुका हूं, लेकिन आज की इस वीडियो में ये जो चार क्वेश्चन है ना, ये उसके उससे अलग है, ठीक है, क्योंकि उसमें हम समांतर माध्य ज्ञात कर रहे थे, इसमें बंटन से माध्यिका ज्ञात करना है। ऐसे चार क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे, ठीक है। इसमें से दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में 110% तय है, ये मैं गारंटी देता हूं। यहाँ पे देखो पेपर हमारे पास है और यहाँ पे हर एक पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ है। देख सकते हो कि ये जो पेपर है सब में ये क्वेश्चन आया हुआ है, और भी हमारे पास ये पेपर है, इसमें भी आप देख सकते हो कि ये आया हुआ है, ठीक है। हर बार ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आते हैं और हर इस क्वेश्चन को आप तैयार कर लेते हो तो आपके जो नंबर है वो बिल्कुल पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो देखो इसको हल कैसे करना है, मैं बिल्कुल बारीकी से समझूंगा कि इसको हल कैसे करना है, ठीक है। इसके भाषा को पहले समझना, निम्नलिखित बारंबारता बंटन से माध्यिका ज्ञात कीजिए। यहाँ पे दे रखा है कि छात्रों की संख्या 12, 8, 32, 14, 16, 4 और प्राप्तांक है कि 40, 18, 50, 100, 80, 160। अब देखो यहाँ पे हमको बंटन से माध्यिका ज्ञात करना है। यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, ऐसी माध्यिका को निकालने से पहले ये जो आंकड़े दिए हैं इसको हम आरोही क्रम में रखेंगे और आरोही क्रम में रखकर हम संचयी बारंबारता को प्राप्त करेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पे कैसे क्या क्या है, सबसे पहले प्राप्तांक है, यहाँ पे प्राप्तांक हमको लिखना पड़ेगा, ठीक है। इस तरह का आपको एक सारणी बना लेना है और इस तरह से लिखना है कि आंकड़ों को आरोही क्रम में रखने पर प्राप्त संचयी बारंबारता। तो यहाँ पे प्राप्तांक सबसे पहले लिखेंगे, प्राप्तांक 40, 18, 50, 100, 80, 160। लेकिन हमको इसको किस क्रम में रखना, आरोही क्रम में, यानी सबसे पहले छोटे को रखना, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, ठीक है। यहाँ पे सबसे छोटा आपका क्या दिख रहा है, यहाँ पे 40, 18, 50, 100, 80, 160। तो यहाँ पे 18 सबसे छोटा है, तो हम सबसे पहले 18 को यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। एंड इसके बाद, इसके बाद आपका 18 से बड़ा क्या है, ये 40 है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, 40 लिख देंगे। एंड इसके 40 के बाद जो बड़ा है आपका वो 50 है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे 50। इसके बाद 50 से बड़ा आपका 80 है, ठीक है, तो 80 को यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद 80 से बड़ा आपका 100 है, तो 100 लिख देंगे नीचे। इसके बाद हमारा, इसके बाद क्या बड़ा है, 100 के बाद आपको इसमें सीधा 160 बड़ा है, ठीक, तो 160 यहाँ पे हमने लिख दिया। अब इसके बाद क्या लिखना है, छात्रों की संख्या दे रखा है यहाँ पे, इसको भी आरोही क्रम में लिखना है, सबसे छोटा पहले लिखना है। तो यहाँ पे सबसे छोटा क्या है, 4 है, तो यहाँ पे 4 लिख देंगे।
इसके बाद चार के बाद क्या आपका छोटा है, आठ छोटा है, तो यहाँ पे आठ लिख देंगे। इसके बाद आपका क्या है, बारह है, ठीक है, तो यहाँ पे बारह लिख देंगे। इसके बाद आपका बारह के बाद क्या है, चौदह है, तो चौदह लिख देंगे यहाँ पे, ठीक है। चौदह के बाद आपका सोलह है तो सोलह लिख देंगे। सोलह के बाद आपका इसमें क्या है, बत्तीस है, ठीक है, तो यहाँ पे हम बत्तीस लिख देंगे। इसको हमने किस क्रम में रख दिया, आरोही क्रम में रख दिया। इसके बाद हमें इसका क्या निकालना है, संचयी बारंबारता यानी सीएफ निकालनी है। कैसे निकालेंगे, सबसे पहले ये चार है तो चार को यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। जो भी संख्या यहाँ पे रहेगी सबसे पहले उसको यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद इस चार में हम क्या कर देंगे, आठ को जोड़ेंगे, ठीक है। तो आठ और चार को जब जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा। फिर इसके बाद बारह में फिर बारह को जोड़ेंगे, यानी इसके नीचे वाली संख्या को जोड़ेंगे, तो बारह और बारह मिलकर क्या हो जाएंगे, चौबीस, ठीक है। फिर चौबीस में चौदह को हम जोड़ेंगे, जब चौबीस में हम चौदह जोड़ेंगे तो ये आपका हो जाएगा अड़तीस, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका अड़तीस। इसके बाद जब अड़तीस में हम सोलह को जोड़ेंगे तो ये आपका कितना हो जाएगा, चौवन हो जाएगा, ठीक है। अब चौवन में बत्तीस को आप जोड़ोगे तो चौवन दो आपका हो जाएगा छप्पन, छप्पन तीन छियासी हो जाएगा टोटल, ठीक है। यहाँ पे छियासी हो गया। अब यहाँ पर फिर इसको छात्रों की संख्या को जोड़ना है तो ये इतना ही आता है, ठीक है। तो यहाँ पे एन बराबर आपका जोड़ लो आप, जैसे यहाँ पे दो और छह आपका हो जाएगा आठ, आठ चार बारह, और बारह और आपका दो चौदह, ठीक है, चौदह और यहाँ पे आठ हो जाएगा छह बीस, दो बाईस और चार छब्बीस, छब्बीस के छह हाथ में लगा दो, तीन एक चार एक पांच एक छह, छह दो आठ, यानी कि इसी के बराबर आता है एन की वैल्यू। इसको इसलिए हमने निकाला कि एन बराबर हमारा क्या निकल गया, छियासी। तो छियासी क्या है आप बताओ, सम है कि विषम है? तो छियासी क्या है, सम है, ठीक है। तो लिखेंगे छियासी एन बराबर छियासी, जो कि जो कि एक सम संख्या है। क्या है, एक सम। इसको आप तैयार जरूर कर लेना, ये बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट आपके आएगा। सम संख्या है, ठीक है। और सम संख्या का जो माध्यिका निकालने का फार्मूला होता है वो आपका क्या होता है, माध्यिका बराबर, देखो इसका फार्मूला क्या होता है, एन बाई टू वे पद का मान, वे पद का मान, इसके बाद इन ब्रैकेट, ठीक है, प्लस लगाकर N by two plus one वे पद का मान, वे पद का मान, ठीक है। इस तरह से आपको ये सूत्र हो गया, बट्टे में इसके है दो। देखो ये सूत्र हो गया, ठीक है। इसी सूत्र पे आपको लिखना है जब ऐसी, देखो ये जो आपका ये माध्यिका ये निकालने वाला सूत्र है, ये वर्गीकृत आंकड़ा है और अवर्गीकृत आंकड़ा दोनों तरह के आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बारंबारता में जो है ये ये एक अवर्गीकृत ठीक है, अवर्गीकृत आंकड़ा है और वर्गीकृत आंकड़ा में क्या अंतर है दोनों में, ये चीजें भी हम देखेंगे, ठीक है, कि क्या होता है वर्गीकृत आंकड़ा और क्या होता है अवर्गीकृत आंकड़ा। तो यहाँ पे ये चीजें हो गई, एन बाई टू वे पद का मान plus N by two plus one वे पद का मान बटे दो। अब देखो एन की वैल्यू कितना आई है, छियासी आई, तो इस एन की जगह पे हम क्या रख देंगे, छियासी। तो यहाँ पे माध्यिका एम बराबर हमारा हो जाएगा, ठीक है, माध्यिका को हम एम से दिखाते हैं, तो माध्यिका बराबर एन की वैल्यू कितना है, छियासी, ये हो जाएगा छियासी बटे दो वे पद का मान, पद का मान, ठीक है, प्लस इन ब्रैकेट एन की जगह पे क्या रखेंगे, छियासी, छियासी बटे के दो प्लस वन वे पद का मान, ठीक है, वे पद का मान, इस तरह से हमें लिखना है। बट्टे में क्या है, दो है, तो हम इस तरह से दो लिख देंगे, ठीक है। अब हमको क्या करना है, देखो यहाँ पे माध्यिका बराबर आपका निकल कर आ जाएगा, हम लिखेंगे कि माध्यिका एम बराबर, देखो छियासी को जब दो से आप काटोगे तो दो एक कम दो, और ये हो जाएगा दो चौके आठ और दो तेईस छह, तिरालीस बार में कट गया, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे तिरालीसवें पद का मान, तिरालीसवें पद का मान। अब इसके बाद प्लस है तो प्लस लगा दो। अब यहाँ पे ये जो होगा ना, ये भी हो जाएगा दो चौके आठ और ये हो जाएगा दो तिहाई के छह, तिरालीस, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका इन ब्रैकेट तिरालीस प्लस वन वे पद का मान, वे पद का मान। अब बट्टे में क्या है पूरे के, दो है, तो इस तरह से हम दो लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पूरा पेज भर गया, इस क्वेश्चन को हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, इसके आगे से कि तिरालीसवें पद का मान प्लस तिरालीस प्लस वन वे पद का मान बटे दो, ठीक है, इसको हमने यहाँ पे लिख दिया। अब यहाँ से हम इसको हल करेंगे, देखो कैसे हल करेंगे। अब यहाँ पे तिरालीस और एक कितना हो जाएगा, चौवालीस हो गया, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका माध्यिका एम बराबर, माध्यिका बराबर आपका हो जाएगा तिरालीसवें पद का मान को इसी तरह से लिखेंगे, तिरालीसवें पद का मान। इसके बाद हम क्या लिखेंगे, तिरालीस एक चौवालीस प्लस चौवालीसवें पद का मान, सॉरी चौवालीस है, ठीक है, चौवालीसवें पद का मान। अब यहाँ पे बट्टे में क्या है, दो है, तो यहाँ पे दो लिख देंगे, ठीक है। अब देखो आपको इसको कैसे हल करना है। अब यहाँ पे तिरालीसवें पद का मान और चौवालीसवें पद का मान हमको कहाँ से मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इस सारणी में आना है और आपको देखना है कि ये जो तिरालीस और चौवालीस जो है ना, तिरालीस और चौवालीस ये किसमें आएगा, चार में आएगा कि बारह में आएगा कि चौबीस में आएगा कि अड़तीस में आएगा कि चौवन में आएगा, ठीक है। अब देखो एक चीज आपको पता ये होना चाहिए कि ये जब भी आएगा ना तो तिरालीस नहीं ले सकते, ठीक है, तिरालीस से जब भी होगा ज्यादा होगा, ठीक है, तिरालीस से कम नहीं होगा। तो ये जो आएगा तिरालीस और चौवालीस आपका चौवन में आएगा, किसमें आएगा, चौवन में आएगा। और इसका जो पद हम देखेंगे वो पद कितना है, सौ है, यानी इसका प्राप्तांक कितना है, सौ। तो इसी को हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, इसकी जगह पे क्या लिख देंगे, तिरालीसवें पद का जो मान है वो कितना है, सौ है, ठीक। तो हम यहाँ पे लिखेंगे माध्यिका, माध्यिका तिरालीसवें पद का मान क्या है, सौ है। इसके बाद प्लस है तो प्लस लिख दो। अब यहाँ पे चौवालीसवें पद का मान भी क्या होगा, चौवालीस भी चौवन में आएगा, ठीक है, चौवालीस चौवन में आएगा, तो इसका भी जो पद है वो कितना है, हंड्रेड है, तो इसको भी हम हंड्रेड लिख देंगे यहाँ पे। इसके बाद बट्टे में दो है, ठीक है। अब इसको सौ सौ को जोड़ोगे तो आप आ जाएगा दो सौ बट्टे के दो, ठीक है। अब इसको आप दो एक कम दो काट दोगे तो ये हो जाएगा पूरा का पूरा सौ। तो आपका जो माध्यिका एम निकल कर आ गया वो क्या निकल कर आ गया, हंड्रेड। माध्यिका एम बराबर सौ। यही आपका आंसर होगा। ये इसको आप तैयार कर लेना, रट लेना, घोल कर पी लेना, hundred ten percent board exam में एक ठो आता है, ठीक है। तो ये आपको क्या देगा, निम्नलिखित बारंबारता बंटन से माध्यिका ज्ञात कीजिए, ठीक है। ये आपके बोर्ड एग्जाम में इस तरह से पूछेगा। तो आपका क्वेश्चन है कि निम-, निम्नांकित बारंबारता सारणी से माध्यिका ज्ञात कीजिए, ठीक है। आप किसी भी ईयर का पेपर खोल कर देख लेना, इसके बिना पेपर बनता ही नहीं, ठीक है। तो ये हर बार आया हो, जैसे हमारे पास एक पेपर है और यहाँ पे देख सकते हो कि माध्यिका ज्ञात कीजिए, ठीक है। निम्नलिखित सारणी से में माध्यिका ज्ञात कर दीजिए। अब यहाँ पे आपको माध्यिका कैसे निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो बीस से पच्चीस पद दे रखा है, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, ठीक है। अब इसको इसके बाद बारंबारता इसका है तीन, पांच, बारह, छह, चार, एक। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको इस तरह से एक सारणी बना लेना। देखो सारणी मैंने इसलिए बना लिया है ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। यहाँ पे पद को इस तरह से लिखेंगे बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस। इसके बाद बारंबारता को तीन, पांच, बारह, छह, चार, एक इस तरह से लिखेंगे, ठीक है। अब हमें संचयी बारंबारता यानी सी एफ निकालना है, तो इसको हम कैसे निकालेंगे ये चीजें देख लो। सबसे पहले तो संचयी बारंबारता के लिए ये जो संख्या है इसी को हम सबसे पहले क्या कर देंगे, लिख देते हैं, ठीक है। तीन लिख दिया, तीन में पांच जोड़ा आठ हो गया, आठ में बारह जोड़ा बीस हो गया, अब यहाँ पे बीस में छह जोड़ा छब्बीस हो गया, अब छब्बीस में चार जोड़ा आपका तो ये तीस हो गया, तीस में एक जोड़ा तो ये हो गया आपका इकतीस, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा इसको भी आप जोड़ोगे ना पूरा तो आएगा कितना, एन बराबर इकतीस आएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे एन बराबर आपका क्या आ गया इकतीस, जो कि एक क्या है, विषम संख्या है, ठीक है, जो कि एक विषम संख्या है, ठीक है, विषम संख्या है। देखो हमने सम का बता दिया, अभी एक विषम का आप सीख लो, ठीक है, जो कि एक विषम संख्या है। और विषम संख्या की माध्यिका कैसे निकाली जाती है, तो यहाँ पे हो जाता है माध्यिका बराबर, माध्यिका एम बराबर एन बाई, ठीक है, N plus one by two, अब इसका सिंपल है n plus one by two, n की कितनी वैल्यू है इकतीस है, तो यहाँ पर रख देंगे इकतीस, ठीक है, प्लस वन बाई टू। अब इसको ऐड कर दो, इकतीस और एक हो जाएगा आपका बत्तीस, बत्तीस बटे दो, दो से इसको काट देंगे आ जाएगा आपका सोलह। तो ये जो माध्यिका आपका गया सोलह पद में गया, देखो यहाँ पे हम लिखेंगे माध्यिका सोलहवें पद का मान, ठीक है, सोलहवां पद उस पद समूह के अंतर्गत आता है आपका, सोलह किसमें आएगा, आ, देखो इसमें तीन आठ बीस, बीस में आएगा, ठीक है, बीस में आएगा। तो इसकी जो माध्यिका ये पद बनेगा ना वो कितना बनेगा, तीस बनेगा। तो इसको लिखना पड़ेगा कि सोलहवां पद उस पद समूह के अंतर्गत आएगा जिसकी संचयी बारंबारता बीस हो, तब पद जो होगा उसका तीस होगा, ठीक है। तो ये हम लिखेंगे कि सोलहवां पद, यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है, कि सोलहवां पद उस पद समूह, पद समूह के अंतर्गत आएगा, आएगा जिसकी संचयी बारंबारता बीस है, ठीक है। हमने देखा कि इसकी संचयी बारंबारता क्या है, बीस है, जिसकी संचयी बारंबारता बीस है, बीस है, ठीक है। तब इस बीस है, तब इसका जो पद समूह है तब पद तीस होगा। अब देखो इसकी संचयी बारंबारता बीस है और इसका जब पद जो निकल कर आएगा वो क्या होगा, तीस होगा, ठीक है। तो इसी तरह से आपको सिंपल ये जब सारणी की माध्यिका दे निकालने के लिए तो इसी तरह से आपको निकालना जैसे मैंने आपको निकाल के बताया, ठीक है। तो जो आपकी माध्यिका एम बराबर आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, तीस आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन एक इस तरह से आएगा कि यदि नीचे दिए गए बंटन की माध्यिका अट्ठाईस दशमलव पांच हो तो यक्स और वाई का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बोर्ड एग्जाम की पेपर को उठा कर देना, हर बार आया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे दे रखा है कि वर्ग अंतराल दे रखा है और बारंबारता दे रखा है, लेकिन यहाँ पे देखो माध्यिका भी दे रखा है ऊपर और यहाँ पे एन की भी वैल्यू दे रखा है, ठीक है। तो अब हमें निकालना क्या है, इसमें एक्स और वाई का हमसे मान पूछ रखा है, ठीक है, एक्स और वाई का मान पूछ रखा है। एक ऐसा क्वेश्चन भी आता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम वर्ग इस तरह का सारणी बनाएंगे, वर्ग अंतराल यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे बारंबारता और यहाँ पे संचयी बारंबारता इसका निकालेंगे, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे हम सिंपली बताएं, इसको पांच है तो पांच लिख देंगे, फिर पांच में ये वाला संख्या जोड़ेंगे, तो यहाँ पे एक्स है तो ये हो जाएगा फाइव प्लस एक्स। इसके बाद फिर इसमें हम इसको जोड़ेंगे तो ये पांच और बीस हो जाएगा आपका पच्चीस, पच्चीस प्लस एक्स। अब इसमें हम पंद्रह, पच्चीस में क्या जोड़ेंगे, पंद्रह जोड़ेंगे, तो पच्चीस आपका पांच ये हो जाएगा तीस और ये हो जाएगा पैंतालीस, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका क्या, पैंतालीस चालीस होगा, ठीक है, पच्चीस पाँच तीस दस चालीस, ठीक है, ये हो जाएगा चालीस प्लस एक्स। इसके बाद इसको जोड़ देंगे वाई इसमें, तो ये हो जाएगा आपका चालीस प्लस एक्स प्लस वाई। अब इसके बाद ये जोड़ देंगे पांच, तो इसमें हो जाएगा ये पैंतालीस प्लस एक्स प्लस वाई, ठीक है। और इसको पूरे को आप जोड़ोगे तो एन बराबर ये जो इतना आया है इतना ही आ जाएगा। जैसे यहाँ पे पांच हो गया, पांच हो गया, ठीक है, दस और ये हो गया पांच तीन पंद्रह, पंद्रह के आपका क्या हो जाएगा, ठीक है, सभी को जोड़ दो, पांच है तो पांच लिख देंगे, पांच, इस तरह से आप इस तरह से भी जोड़ सकते हैं, केवल संख्या को पहले जोड़ देंगे फिर एक्स और वाई को जोड़ देंगे। जैसे यहाँ पे बीस और पांच हो गया पच्चीस, पच्चीस पाँच तीस दस चालीस पाँच पैंतालीस, ये हो जाएगा आपका पैंतालीस प्लस, अब यहाँ पे एक्स है तो एक्स और वाई है तो वाई, इस तरह से एन बराबर आपका एक्स प्लस एक्स, ठीक है, एक्स प्लस वाई या वाई प्लस एक्स लिख दो। तो एन बराबर आपका क्या आ गया पैंतालीस प्लस एक्स प्लस वाई, ये चीजें आ गई, ठीक है। अब इसकी जरूरत हमें थोड़ा सा आगे पड़ेगी। सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, इसको हमको हल करना पड़ेगा। और देखिए यहाँ पे n बराबर साठ दे रखा है, ठीक है, यानी इस n की वैल्यू यहाँ पे ऊपर साठ दे रखा है, तो हम इसके बराबर क्या लिख देंगे, इस n की जगह पे साठ लिख देंगे, यानी इस n का भी वैल्यू ऊपर दे रखा है। तो ये हो जाएगा आपका पैंतालीस प्लस एक्स प्लस वाई बराबर साठ है, ठीक है। इसका काम हमें बाद में आएगा, इसको हम बाद में हल कर कर यहाँ से y का मान निकालेंगे। और इसकी जो माध्यिका दे रखी है वो कितना दे रखा, अट्ठाईस दशमलव पांच। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि माध्यिका, देखो ये ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बच्चे इसी में गलती करके चले आते हैं, ठीक है। और ये सब क्या होता है, स्कोरिंग क्वेश्चन है। माध्यिका कितना है, अट्ठाईस दशमलव पांच। अब देखो अट्ठाईस दशमलव पांच किस वर्ग अंतराल में आएगा, इसको ना ये माध्यिका है तो हम इसमें खोजते हैं पद में, ठीक है। हम माध्यिका को किसमें खोजेंगे, पद में। वे पद का मान होता है तो इसमें खोजते हैं, लेकिन जब ये माध्यिका दिया हो तो इसको हम वर्ग अंतराल यानी इसमें खोजेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अट्ठाईस दशमलव पांच जो है ये किसमें आएगा, देखो ये जीरो से दस में आएगा कि दस से बीस में आएगा कि बीस से तीस में, ठीक है। तो यहाँ पे जो अट्ठाईस दशमलव पांच है वो बीस से तीस के बीच में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जब ये चीजें आपका निकल गया तो यहाँ से एल की वैल्यू निकल गई, क्या निकल गया, एल की वैल्यू निकल गई, लोअर लिमिट निकल गया। हायर लिमिट निकालने के लिए तीस से में से बीस घटा देंगे तो हायर लिमिट निकल जाएगा। और यहाँ से इसके जस्ट सामने वाला एफ की वैल्यू होता है, ये किसकी वैल्यू होता है, एफ की वैल्यू होता है। और इसके जस्ट सामने जाओगे और यहाँ से एक ऊपर जाओगे तो ये आपकी निकल गई सी एफ की वैल्यू, यानी संचयी बारंबारता की वैल्यू निकल गई, ठीक है। ये वैल्यू बहुत निकालना आसान है, जहां भी आपको माध्यिका मिलता है कि ये अट्ठाईस दशमलव पांच जो है ये किसके बीच में आएगा, बीस और तीस के बीच में आएगा। तो यहाँ इसकी ये लोअर लिमिट की निकल गई और हायर लिमिट की यहाँ से वैल्यू निकल जाएगी और जस्ट इसके सामने एफ की वैल्यू होती है, ठीक है। और इसके जस्ट ऊपर जो होता है, ठीक है, यहाँ से जब आओगे ऊपर तो इसके ऊपर सी एफ की वैल्यू होती है, यहाँ पे इसके सामने के एक ऊपर जाओगे तो सी एफ की वैल्यू होती है। अब इसको सिंपली फार्मूला पे रख दोगे तो पूरा चीज निकल कर आ जाएगा। तो सबसे पहले जो जो वैल्यू हमें पता होगी उसको हम लिख लेते हैं, ठीक है। यहाँ से हमको ये वर्ग अंतराल क्या मिला है, 20 से 30 मिला है, ठीक है, 20 से 30 मिला है वर्ग अंतराल, और इसमें क्या है हमसे मिल गया, एक तो L की वैल्यू 20 मिल गई, तो यहाँ से L बराबर मिल गया आपका 20। अब हमें H की वैल्यू फाइंड करनी है, तो हम क्या करेंगे, 30 में से 20 घटा देंगे तो हमको मिल जाएगा, 30 में से 20 घटाएंगे तो H की वैल्यू 10 मिल जाएगी, ठीक है। और इसके बाद F की वैल्यू कितना मिली है, 20 मिली है, तो यहाँ पे लिखेंगे F बराबर 20। और इसके बाद सी एफ की वैल्यू 5 प्लस एक्स मिली है, तो यहाँ पर रख देंगे कि सी एफ यानी संचयी बारंबारता की वैल्यू 5 प्लस एक्स मिली है, ठीक है। अब इसी चीज को हम फार्मूला पर रख देंगे। इसके माध्यिका का जो फार्मूला होता है वो होता है आपका माध्यिका बराबर, माध्यिका बराबर आपका फार्मूला जो होता है L plus N by two minus C F अपान, ठीक है, अपान में एफ गुणित एच, ये इसकी फार्मूला है, ठीक है। L plus N by two minus C F बटे ये अपान टू बटे के एफ गुणित एच, ये इसका फार्मूला। और इसी फार्मूला पे इस पूरे वैल्यू को रख देंगे तो हमारा निकल जाएगा माध्यिका। यहाँ से माध्यिका बराबर, माध्यिका भी दे रखा है कितना, अट्ठाईस दशमलव पांच दे रखा है। माध्यिका की जगह पे हम क्या लिखेंगे, अट्ठाईस दशमलव पांच। यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी माध्यिका क्या है, अट्ठाईस दशमलव पांच है, ठीक है। तो यहाँ से एल की वैल्यू जो दे रखा है वो लिख दो, एल बराबर क्या दे रखा है आपका, बीस दे रखा है, ठीक है, प्लस, और यहाँ पे एन की वैल्यू कितना हम निकाल कर लाए हैं, तो यहाँ पे एन की वैल्यू साठ दे रखा है, ठीक है, पहले से ही दे रखा है, तो यहाँ पे एन की जगह पे क्या रख देंगे, साठ रख देंगे, तो ये हो जाएगा आपका साठ बटे के दो, ठीक है। अब इसके बाद माइनस सी एफ की वैल्यू क्या दे रखा है, देखो सी एफ की वैल्यू फाइव प्लस एक्स, ठीक है, यहाँ पे फाइव प्लस एक्स है, तो इसकी जगह पे क्या रख देंगे, फाइव प्लस एक्स, इसको हम रखेंगे ब्रैकेट में, ठीक है, बटे में एफ की वैल्यू कितना है, एफ की वैल्यू ट्वेंटी है, जिसे यहाँ पे आपने दिखा ट्वेंटी, तो इसको रख देंगे बटे ट्वेंटी गुणित एच की वैल्यू कितना है, एच की वैल्यू हम यहाँ पे फाइंड किए हैं दस है, तो यहाँ पे हम पुट कर देंगे दस, ठीक है। अब यहाँ पे माध्यिका की वैल्यू कितना है, अट्ठाईस दशमलव पांच ऊपर लिखा हुआ है, अट्ठाईस दशमलव पांच बराबर ये है आपका बीस, बीस प्लस, अब ये कट जाएगा तो हो जाएगा तीस माइनस ये हो जाएगा आपका, ये इसको इसी तरह रहने दे, फाइव प्लस एक्स अपान में बीस गुणित दस, ठीक है। तो ये ये लाइन थोड़ा बड़ा खींचा जाए, बीस जो होगा ना आपको इस तरह से रहता है, बीस प्लस, ठीक है। तो ये बीस प्लस में इस पर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका अट्ठाईस पॉइंट फाइव माइनस बीस बराबर ये हो जाएगा आपका तीस। अभी देखो कोष्टक के बाहर माइनस का चिन्ह है तो अंदर का चिन्ह बदल जाता है, ये पक्षांतर का रूल कहता है, ठीक है। ये ब्रैकेट का रूल है कि अगर कोष्टक के बाहर माइनस का सिंबल है तो पी अंदर जो सिंबल है चिन्ह है वो बदल जाएगा, अगर प्लस का है तो माइनस में, अगर माइनस का है तो प्लस में हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा ये माइनस फाइव और ये प्लस है तो माइनस एक्स अपान बीस गुणित दस। अब यहाँ से अट्ठाईस दशमलव पाँच में से जब बीस जाएगा तो ये बचेगा आठ दशमलव पाँच बराबर, और यहाँ से तीस में से पाँच जाएगा तो क्या बच जाएगा पच्चीस, और ये माइनस का एक्स है ये है, अपान में बीस गुणित दस, ठीक है। तो ये इससे एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, यहाँ पे केवल दो बचेगा, दो का मल्टीप्लाई हम इसमें कर देंगे तो ये हो जाएगा दो पंचे के दस पॉइंट दो अट्ठे सोलह एक सत्रह हो जाएगा, ठीक है। सत्रह बराबर पच्चीस माइनस एक्स। अब यहाँ से देखो हम क्या करेंगे कि ये x जो है माइनस में इस पर आएगा बराबर के तो प्लस हो जाएगा, तो x बराबर ये पच्चीस अपने जगह पे है और ये प्लस में है, इस पर जाएगा पच्चीस की तरफ तो माइनस हो जाएगा, माइनस सत्रह, ठीक है। अब यहाँ पे x बराबर आपका हो जाएगा पच्चीस में से सत्रह गया, यानी कि पंद्रह में से सात घटाओगे तो आठ बचेगा, और दो में से एक गया तो कुछ नहीं बचेगा, यानी x बराबर आपकी वैल्यू क्या आ गई, आठ आ गई, ठीक है। x की वैल्यू तो निकल गई। अब हमको यहाँ पे y की वैल्यू भी फाइंड करनी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो फार्मूला है n बराबर क्या निकल कर आया है, पैंतालीस प्लस एक्स प्लस वाई बराबर साठ, ठीक है। तो हम यहाँ पे x की वैल्यू क्या निकाली है, आठ निकाली, इसको इसकी जगह पे रख देंगे तो ये हो जाएगा पैंतालीस प्लस आठ प्लस वाई बराबर साठ, ठीक है। अब पैंतालीस और आठ को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा पचास तीन तिरपन, तिरपन प्लस वाई बराबर साठ। अब यहाँ से y बराबर आपका हो जाएगा, ये तिरपन प्लस में इस पर जाएगा बराबर की तो माइनस में हो जाएगा साठ माइनस तिरपन। अब देखो इसमें से जब घटाएंगे साठ में से तिरपन तो आपका y की वैल्यू क्या आ जाएगी, सात आ जाएगी, ठीक है। तो हमने निकाल लिया है, देखा कि x की वैल्यू क्या आ रही है आठ और y की वैल्यू क्या आ रही है सात। तो इस तरह से आपको निकालना है, इस चीज का ध्यान देना, ठीक है। सी एफ कहाँ से निकलेगा और यहाँ से एफ की वैल्यू कैसे निकलेगी, माध्यिका क्या, क्या होगा तो कहाँ पे जाएगा, ये वर्ग अंतराल में जाएगा। इस चीज को आप ध्यान देना, ठीक है, नहीं तो आप बहुत सारे बच्चे इसको गलत करके चले आते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, एक क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में ऐसे देगा कि निम्नलिखित बारंबारता बंटन से माध्यिका ज्ञात कीजिए, ठीक है। आप कुछ भी उठाकर देख सकते हो, पेपर उठाकर से देख सकते हो, मॉडल पेपर उठाकर देख सकते हो, ये क्वेश्चन माध्यिका बंटन से पूछ रखा है, ठीक है। तो ये जो आंकड़ा है ना, ये वर्गीकृत आंकड़ा है, ठीक है। कौन सा आंकड़ा है, ये वर्गीकृत आंकड़ा का हम निकालेंगे, वर्गीकृत, ठीक है। और इसके बाद अवर्गीकृत को हम देखेंगे तो ये कहाँ पे है, देखो वर्गीकृत और अवर्गीकृत में क्या अंतर होता है। वर्गीकृत जो होता है वो जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस ऐसे होता है। और जो अवर्गीकृत होता है, ये देखो ये, ये जो है ना, ये अवर्गीकृत है, ठीक है, ये अवर्गी, ये जो आंकड़ा है आपका अवर्गीकृत आंकड़ा का हम निकाल रहे थे माध्यिका, और ये जो माध्यिका निकाल रहे हैं ये वर्गीकृत इसका है, ठीक है, वर्गीकृत आंकड़ा है।
माध्यिका निकाल रहे हैं। आपको इसमें ध्यान क्या देना पड़ेगा कि जो वर्गीकृत आंकड़ा होगा इसमें ये रूल लगता है, इसमें भी बारंबारता निकाली जाती है, ठीक है। लेकिन इसमें अंतर क्या होता है, देखो इसमें इस तरह से निकाला गया और इसमें देखेंगे किस तरह से निकाला गया है। ये चीजें आप अगर ध्यान दोगे तो आपका कभी नहीं गलती होगा। ये वर्गीकृत आंकड़े की माध्यिका निकल रही थी, ठीक है, अवर्गीकृत जिसमें कि बारह आठ दे रख दे रखेगा, और इसमें जो वर्गीकृत आंकड़ा होता है उसमें जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस इस तरह से देता है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। अब यहाँ पे देख सकते हो कि हमें क्या निकालना है, संचयी बारंबारता निकालना है, ठीक है। तो सिंपल है, सबसे पहले हम संचयी बारंबारता के लिए दो, दो में चार को जोड़ देंगे हो जाएगा छह, छह में सात को जोड़ जाएंगे जोड़ देंगे तो तेरह, तेरह में तीन जोड़ देंगे तो हो जाएगा सोलह, सोलह में दो जोड़ देंगे तो हो जाएगा अट्ठारह, ठीक है। तो ये सिंपल था। अब यहाँ पर देखो क्या हो गया कि n बराबर इसको जोड़ देंगे पूरे को तो आ जाएगा अट्ठारह, जितना यहाँ पे आता है वही चीज इसको जोड़ने पर आता है। तो n जो है ना आपका ये क्या है, n बराबर अट्ठारह, जो कि एक सम संख्या है, ठीक है, जो कि एक सम संख्या है, सम संख्या है। अब देखो ध्यान देना, एक सम संख्या है तो यहाँ पे n by two की जो वैल्यू हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, n की वैल्यू अट्ठारह तो अट्ठारह पुट करेंगे एंड यहाँ पे दो पुट कर देंगे, ठीक, दो है, यहाँ से दो नवा अट्ठारह हो जाएगा आपका नौ वे पद का मान, ठीक है, पद का मान। देखो यहाँ पे वे लगा है ना, अगर माध्यिका होता तो इसमें खोजते, लेकिन यहाँ पे वे लग गया तो ये हम किसमें खोजेंगे, संचयी बारंबारता। अब देखो नौ किसमें आएगा, दो में तो आएगा नहीं, छह में तो आएगा नहीं, तेरह में नौ आएगा। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन को हमने यहाँ पे लिख दिया जो आंसर हम सॉल्व कर रहे थे, ठीक है, ताकि इसके नीचे जगह नहीं तो यहाँ पे आसानी होगी। तो एन बराबर अठारह जो कि एक सम संख्या है, एन बाई टू वे पद का मान अगर निकालेंगे तो ये एन की वैल्यू अट्ठारह आ गई, यहाँ पे रखेंगे तो दो से कटकर ये नौवे पद का मान आ जाएगा, ठीक है। अब जो आपका नौ आएगा वो किसमें आएगा, हमने बताया कि नौ आपका तेरह में आएगा, ठीक है। तो ये तेरह के जस्ट ऊपर क्या कौन सी वैल्यू हो जाएगी, सी एफ की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, सी एफ इसके जस्ट ऊपर, और इसके आ, सामने क्या हो जाएगा, एफ की वैल्यू हो जाएगी, ये जो होगा एफ की वैल्यू, और यहाँ पे जो इसका वर्ग अंतराल होगा ये एल होगा, और इसमें से इसको घटाएंगे तो एच मिलेगा, यानी जो जो वैल्यू उसको हम लिख लेंगे, ठीक है। ये किसमें है, ये वर्गीकृत आंकड़ा में है, ठीक है, वर्गीकृत माध्यिका निकाल रहे थे तब इसमें ये वाला सूत्र कौन सा लगाएंगे ये देखो आप, तो इसमें जो जो वैल्यू दे रखा है उसको हम लिख देंगे, ठीक है। तो यहां से सबसे पहले वर्ग अंतराल क्या है आपका, इसमें वर्ग अंतराल आपका दे रखा है आ, किसमें आया, बीस से तीस में, ठीक है। तो यहां से वर्ग अंतराल आपका है बीस से तीस। यहाँ पे एल की वैल्यू क्या निकल गई, एल बराबर निकल गया आपका बीस, और यहाँ से एच की वैल्यू क्या निकल जाएगी, तीस में से बीस गया, ठीक है, यहाँ से तीस माइनस बीस बराबर एच की वैल्यू दस निकल गई। और यहाँ पे सी एफ की वैल्यू क्या दे रखा है, सी एफ की वैल्यू यहाँ पे हम निकाले छह आया, ठीक है, तो यहाँ पे सी एफ बराबर छह, और एफ की वैल्यू क्या आई है, एफ की वैल्यू सेवन आई है, ठीक है, तो यहाँ एफ की वैल्यू सेवन आएगी। अब देखो इसमें फार्मूला कौन सा लगाएंगे, ठीक है, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जरूर बोर्ड एग्जाम में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो माध्यिका का फार्मूला होगा, यहाँ पे देख लेना आप, माध्यिका बराबर, ठीक है, L plus N by two minus C F upon F गुणित एच, ठीक है। देखो ये चीजें मैं आपको कंफर्म करना चाहता हूं कि ये क्या है, अवर्गीकृत आंकड़ा है, इसमें ये वाला फार्मूला लगता है, ठीक है। और जो वर्गीकृत आंकड़ा था इसमें कौन सा फार्मूला लगता था, इसमें कुछ इस तरह का फार्मूला लगता था, ठीक है, इस तरह से फार्मूला लगता था, उसको वैल्यू को निकाला जाता था। लेकिन यहाँ पे ये वाला सूत्र, ये वाला तो लग रहा है, लेकिन इसके आगे की जो प्रोसेस वो नहीं होगी। अब सभी की वैल्यू को हम रख देंगे, एल की वैल्यू कितना है यहाँ पे, एल बराबर बीस है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका माध्यिका, ये हो जाएगा आपका बीस, और यहाँ पे हो जाएगा आपका प्लस, ये इन ब्रैकेट हो जाएगा एन, एन की वैल्यू कितना है, एन की वैल्यू हमने बताया कि कितना आया है अट्ठारह, ठीक है। और इसके बाद अगर हम यहाँ पे एन बाई टू रख दिए हैं, एन बाई टू का वैल्यू कितना आ गया, नौ आ गया, कितना आ गया, एन बाई टू की जगह नौ, या तो आप यहाँ पर भी अगर अट्ठारह रखोगे तो दो से कटेगा तो क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा। तो हम डायरेक्टली नौ रख लेते हैं, माइनस सी एफ की वैल्यू क्या निकल कर आई है, सी एफ की वैल्यू छः है, यहाँ पे छः रख देंगे, बट्टे में इसकी क्या हो जाएगा, एफ, एफ की वैल्यू कितना है, सात है, तो इसको सात रख दो, गुणित एच, एच की वैल्यू कितना है, यहाँ पे हम निकाले एच की वैल्यू दस है, ठीक है, इस एच की वैल्यू दस है, तो यहाँ पे हम दस पुट कर देंगे। अब यहाँ से हो जाएगा आपका माध्यिका बराबर, ये हो गया आपका बीस को बीस रहने दो, प्लस नौ में से छह गया तीन, बट्टे के सात गुणित दस, ठीक है। यहां से आपका माध्यिका बराबर हो जाएगा, अब ये तो आपका बीस है प्लस दस का मल्टीप्लाई इसमें होगा तो तीस हो जाएगा, तीस बटे के सात। अब सात का इसमें भाग दे दोगे ये कितने बार में कटेगा, सात के साथ चौदह, सात के इक्कीस, सात चौके अट्ठाईस पॉइंट बीस है तो सात के साथ सात दूना की चौदह, यानी बार बार आता जाएगा तो हम इसको तीन लिख देते हैं, ठीक है, ये तो आप जानते होंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका माध्यिका बराबर, ये हो जाएगा माध्यिका बराबर बीस, और इसको काट कर कितना ला दिया हमने, plus four point three, four point three. अब इसको आप ऐड कर दोगे तो हो जाएगा चौबीस पॉइंट थ्री आपका क्या हो जाएगा, यही फाइनली आंसर हो जाएगा। ये वर्गीकृत आंकड़ा था, ठीक है। इसी तरह से आपको बोर्ड एग्जाम में निकालना है। इन चारों प्रश्नों को अभी का अभी तैयार कर लो, 110% बोर्ड एग्जाम में छप चुके हैं, आपको जाकर सिंपली हल कर देना है, ठीक है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।